आज हम लेकर आएं winter की new recipe जिहां guys आपको ये बहुत पसंद आएगा बहुत healthy नास्ता है Welcome back to my channel पीतो की easy recipes में तो आज हम लाएं मक्के की आटे की बढ़िया गर्मा गरम टिक की healthy नास्ता और tasty नास्ता जिहां guys सर्दियों में बनाईए और गर्मा गरम enjoy करिए तो इस recipe को देखने के लिए मेरे channel को एक like जरूर कर देना new हो तो subscribe कर लेना share करना ना भूले तो चलिए इस नास्ते को हम बनाते हैं तो यहां पर मैंने 3-4 बड़े बड़े आलू लिये थे आलू को मैंने cut करके boil कर लिया है आलू कट करके boil करने से बहुत जल्दी boil हो जाते हैं तो आलू को हमें छील लेना है और इसके बाद एक बावल में हम ले लेंगे और इसको हम mash कर लेंगे अच्छे से इसको mash कर लेंगे तो देखिए यहां पर मैंने mash कर लिया है अब हम डालेंगे एक छोटी कटोरी सूजी सूजी अगर डालेंगे तो इससे बहुत टेस्टी और कुरकुरा बनेगा और यहां पर एक बड़ी कटोरी यहां पर मक्के की आटा डाले है आप चाये तो इसमें थोड़ा सा जो है चावल का भी आटा डाल सकते हैं लेकिन सूजी बहुत बढ़िया काम करता है कुरकुरा बनाने में तो यहां पर देखिए अब हम ले लिया है एक चम्मज जो है आजवाइन और आजवाइन को थोड़ा सा क्रेश कर लेंगे और बस इसमें डाल देंगे आजवाइन डाइजेस्ट के लिए बहुत बढ़िया है इसके बाद यहां पर दो मेडियम प्याश को मैंने छोटा करके यह डाल दिया है और यहां पर दो हरी मिर्चे हरी मिर्च को मैंने छोटे-छोटे टुकडो में कट कर लिया है वो हम डाल देंगे आधा चम्मज इसमें हम चाट मसाला डाल देंगे और इसमें हम आधा चम्मज हल्दी पावडर डाल देंगे और इसके बाद इसमें हम कूटा हुआ काली मिर्श डाल देंगे और इसमें हम एक चोथाई चम्मत दाल चीनी पाउडर डाल देंगे तो सारे हिल्दी मसाले डाले हैं यहां पर मैंने M.D.H. का थोड़ा सा गरम मसाला डाला है एक चोथाई चम्मत बस मसाले इतने ही जो है चाहिए और ज्यादा नहीं हां अगर आपको चाहिए तो थोड़ा सा इसमें जो है पिजा सॉस डाल सकते हैं और थोड़ा सा ओर्गनों डाल सकते हैं लेकिन इतना ही काफी है और इसके बाद जो आलू मैंने मैस किया था उसी की मदश से इस आटे को हम गूत लेंगे तो देखिए हमने पानी नहीं डाल है इसको जो है आलू की मदश से देखिए अच्छे से मैंने गूत लिया है और यह देखिए बैंडिंग बन रही है जब आपको पानी की जरूरत लगे तब इसमें थोड़ा सा डाल के गूत लेना और इसके बाद इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल दिया है इससे थ पानी डाल के इसको गूत लेंगे और हम 10 मिनिट के लिए इसको रख देंगे तो यह जो है सूजी और मक्के के आटा जो है अच्छे से सौप्ट हो जाएगा फूल जाएगा ज्यादा इसको गीला नहीं करना है बस हलका इसा पानी के छीटे मार के इसको ढखके रख देना है उसके बाद हम यहां पर बना लेते हैं चेटनी तो डेली वाले जो घ्री घ्राट का जाते हैं तो डेश्टी चुट्नी में बनाने जा रही हूँ टिक्की के Сब्स यहां पर मैने आमचुर पाउर डाल देंगे आधा चमश इसमें हम चाट मसाला डाल देंगे आधा चमश इसमें आमचुर पाउड़ा डाल देंगे और स्वात के नुसार जो है नमक डाल देंगे थूड़ा सा पानी डाल के बस ये देखिए जल्दी वाली बना लिया है हमने चटनी ये चटनी बहुत टेस्टी होता है थोड़ा सा गूत लेते हैं तो यह देखिए मेरा आटा बन के एकदम रेडी हो गया है और इसका हम बनाएंगे गूल-गूल टिक्कियां तो शारे पहले हम टिक्कियों को साइज एक साइज बना के सारा इकठा बना के रख लेंगे और इसके बाद इसको हम छोटे-छोटे टि ऐसे मुझे बना लेना है आप इसको कोई भी आकार दे सकते हैं तो दे खिए सारी टिक्किया मैंने बना ली थे आभ इसको हमें करना है फ्राई तो देखिए यहां पर मैंने तेल पहले से रख दिया था तेल अच्छे से गरम हो चुका है बस इसको हम डिम आज पे इसको हम फ्राई कर लेंगे टिक्की को तो ज्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना नहीं तो फिर उपर से कच्चे रह जाएंगे अंदर से भी क देखिए मैंने एकदम डिम आज पे करारी करारी से टिक्किया बना लिया है और यह खाने में इतना टेस्टी था देखने में बहुत खूशुरा था खाने में तो इसका दोगुणा स्वाथ था और यह विंटर जो है रेस्पी है आप जरूर ट्राई करना इसके साथ बढ़ भी मेरा जो है यह मक्के की आटे की टिक्की बनके रेडी हो गया है मक्के की रोटी मक्के की पराठा आपने बहुत खाई होगी लेकिन एक बार जरूर मेरी तरीके से यह टिक्की बनाना आपको बहुत पसंद आएगा उमीद करती हूं कि यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो एक लाइक जरूर कर देना लाइक करने से मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाता है न्यू हो तो सस्क्राइब कर लेना शेयर करना ना भूले ताकि मैं ऐसे आऊं न्यू रेस्पी के साथ बढ़िया बढ़िया रेस्पी विंटर वाला आपके साथ सेयर करूं